Tales of Bhola Grandpa, Bhola दादाजी की कहानियाँ, इसके लेखक Manoj Das जी हैं। यहाँ आप लोग Manoj Das जी का चित्र देख सकते हैं। इसमें भोला दादाजी के जीवन से जुड़े तीन कहानियों को लेखक ने दर्शाया है। भोला दादाजी और उसकी पत्नी गांव के बस पश्चिमी छोर पर रहते थे। एक विशाल बोकल पेड़ ने उनकी झोपड़ी को ऊपर से ढक लिया था। वोकल पेड़ पर बंदरों का एक झुंड रहा करता था, लेकिन भोला दादाजी और उसकी पत्नी को इससे कोई परेशानी नहीं थी। एक दिन चांदनी रात को गांव के सभी लोग मेले से वापस आ रहे थे। सड़क लंबी और कुहासा युक्त थी। लेखक गांव के चौकीदार के कंधे के ऊपर सवारी कर रहा था। अचानक से भोला दादाजी चीख पड़े। सभी लोग रुक गए और दादाजी से पूछने लगे, क्या हुआ? दादाजी ने बताया कि वो मेले में अपने पोते को लेकर गए थे। वे उनकी उंगली पकड़ करके थे और पोता साथ साथ चल रहा था। पता नहीं कैसे उंगली फिसल गई और वो पीछे छूट गया। लेखक के पिता ने चार ऐसे लोगों को चुना जिनकी आंखों की रोशनी बहुत तेज थी और मेले में वापस बच्चे को ढूंढने के लिए निकल पड़े। बहुत ढूंढने के बाद बच्चा एक गाय के पेट के नीचे बैठा हुआ मिला। इस तरह प्रथम कहानी खत्म होती है। धन्यवाद। दूसरी कहानी अगली कड़ी में देखें।